करीब पांच दशक तक कांग्रेस के साथ साये की तरह रहे कमलनाथ अब पाला बदलने की तैयारी में हैं। कल से उनके बीजेपी में शामिल होने की अटकलें लगातार तेज होती जा रही हैं। ताजा अपडेट यह है कि कमलनाथ अपने बेटे नकुलनाथ के साथ कल बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक उसके पहले आज देर रात बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात हो सकती है। कमलनाथ कल से दिल्ली में मौजूद हैं। आज खबर आई है कि कमलनाथ समर्थक कई विधायक और पूर्व विधायक भी दिल्ली पहुंच गए हैं। सूत्रों के मुताबिक कमलनाथ के साथ पंद्रह से ज्यादा विधायक, पांच पूर्व विधायक और तीन मेयर बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। फिलहाल कमलनाथ समर्थक जो हैं वो शामिल होंगे और कितनी बड़ी संख्या में शामिल होंगे जरूर देखने वाली बात है, लेकिन फिलहाल अटकलें तेज हैं और अटकलें इसलिए तेज हैं क्योंकि बयान भी सामने आ रहे हैं और जिस तरीके से संकेत नकुलनाथ ने कल अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल से दिए उससे भी यही अंदाजा लगाया जा रहा है। फिलहाल कमलनाथ समर्थक और पूर्व विधायकों के मोबाइल नॉट रीचेबल आ रहे हैं। थोड़ी देर पहले कमलनाथ ने अपने बारे में चल रही खबरों पर क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनवाते हैं।
अगर ऐसी कोई बात हुई सबसे पहले मैं आपको सूचित करूंगा। अभी तो मैं एक तेरहवीं में जा रहा हूं, आप लोगों को भी चलना, चलिए मेरे साथ।
तो सर बात कुछ है सर आगे कल परसों किसी तरह।
अभी तो मैं एक तेरहवीं में जा रहा हूं, आप लोगों को भी चलना, चलिए मेरे साथ।
तो सर बात कुछ है सर आगे कल परसों किसी तरह की स्थिति।
कौन सी बात?
सर भाजपा में शामिल होने की नकुलनाथ जी की बात हो रही है।
मेरी तो कहीं बात नहीं हुई।
सर ठीक है सर।
मिलेंगे।
तो कमलनाथ कल से ही लगातार अपनी इन तमाम अटकलों को अफवाह बता रहे हैं, कह रहे हैं ऐसा तो अभी मेरा कोई प्लान नहीं है। हालांकि सियासत में सुगबुगाहट बहुत तेजी के साथ हो रही है। इस बीच कमलनाथ को लेकर कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने भी बड़ा बयान दिया। दिग्विजय सिंह ने दावा किया कि बाकी नेताओं की तरह कमलनाथ पर ईडी, सीबीआई और आयकर विभागों का दबाव है, लेकिन कमलनाथ का चरित्र इस दबाव में आने का नहीं है। दिग्विजय ने कहा कि उन्हें नहीं लगता कि कमलनाथ कांग्रेस छोड़ेंगे।
मेरी कमलनाथ जी से चर्चा हुई है, लगातार चर्चा उनसे हो रही है। हमारे कांग्रेस के नेतृत्व के भी उनसे चर्चा हो रही है और कमलनाथ जी जैसा व्यक्ति जिन्होंने की शुरुआत कांग्रेस से की और जिन्हें हम सब इंदिरा जी का तीसरा सुपुत्र मानते थे और उन्होंने हमेशा कांग्रेस का साथ दिया है, कांग्रेस के स्तंभ रहे हैं। कौन सा पद उन्हें नहीं मिला? केंद्र में मंत्रिमंडल, एआईसीसी में महामंत्री, प्रदेश कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष, मुख्यमंत्री, सारे पद उनको मिले हैं। और मुझे नहीं लगता कि वे पार्टी छोड़ेंगे। हाँ, दबाव ईडी का, आईटी का, सीबीआई का जो सब पर है वो उन पर भी है, लेकिन कमलनाथ जी का चरित्र दबाव में आने वाला नहीं रहा है। आप लोगों ने पिछले पंद्रह दिन में और कोई खबर ही आपके पास नहीं है किसके अलावा?
वो खुद क्यों खंडन वो खंडन नहीं कर रहे?
और कैसे खंडन करेंगे कि उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, उन्होंने इस्तीफा दिया, और क्या खंडन होता है?
तो दिग्विजय सिंह कल भी यही बयान दे रहे थे, हालाँकि आज एक लाइन जरूर ऐड कर दी कि ईडी सीबीआई का दबाव तो हर नेता पर है और यही दबाव कमलनाथ पर भी हो सकता है, लेकिन वो इस दबाव में आएँगे नहीं, वो ऐसा कोई कदम उठाएँगे नहीं जिससे कांग्रेस पार्टी को क्षति पहुँचे। देवेंद्र के पास चलेंगे। देवेंद्र, क्या जानकारी मिल रही है कमलनाथ को लेकर? कब तक स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि कमलनाथ भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं या कर चुके हैं?
और प्राची, लाइटर नोट पे कमलनाथ ने जो अभी कहा कि वो किसी की तेरहवीं में जा रहे हैं, शायद राजनीतिक तौर पे देखें तो वो स्थिति भी आ गई है कि कांग्रेस पार्टी के साथ अपने संबंधों की तेरहवीं पे भी वो दिल्ली आए हुए हैं और वो एकदम से महज औपचारिकता इस लिहाज से रह गई है रह गई है कि दिल्ली में टॉप लेवल पे, अब इस लेवल पे उनकी मुलाकात हो जाए, टॉप लेवल पे मतलब बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के साथ उनकी मुलाकात हो जाए, वो अभी तक नहीं हुआ है। कल इस बात को लेकर कयास लगाए जा रहे थे कि शायद वो दिल्ली आए हैं तो हो ऐसा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। कल रात भी उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई है, आज भी कोई मुलाकात प्लान नहीं है। बहुत ज़्यादा संभावना इस बात की रहेगी कि अगर मुलाकात होती है, अगर होती है मैं कह रहा हूँ क्योंकि प्लान मुलाकात अभी तक नहीं है, अगर रात में हुई तो हुई, नहीं तो कल ये मुलाकात होगी और उसके बाद ज्वाइनिंग को लेकर समझा जा सकता है कि वो तस्वीर पूरी तरह से साफ हो जाएगी। बीजेपी के अंदर हिच सिर्फ इस बात को लेकर था कि क्या कमलनाथ को भी ज्वाइन कराना है या सिर्फ नकुलनाथ और बाकी विधायक, महापौर, पूर्व विधायक, उन लोगों को ज्वाइन कराना है, उसको लेकर थोड़ा मंथन ज़रूर हुआ है। पिछले पंद्रह बीस दिनों से इस बात पर कवायद चल रही थी। मध्य प्रदेश जो हमारे सोर्सेज हैं वो बताते हैं कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से ऑलरेडी टॉप लेवल को उनका मैसेज कन्वे किया जा चुका है और ये जो कमलनाथ या उनके सारे समर्थक विधायक वो बीजेपी जो आ रहे हैं वो प्रदेश नेतृत्व यानी कि प्रदेश बीजेपी नेतृत्व की उसमें भूमिका नहीं है, वो दिल्ली के साथ ये बातचीत शुरू हुई थी और उसके बाद प्रदेश को उसमें इन्वॉल्व किया गया है। तो ये महज आप कह सकती हैं कि कल तक का ज़्यादा से ज़्यादा इंतजार करना होगा, उसके बाद तस्वीर पूरी तरह साफ हो जाएगी। बीजेपी के लिहाज से अगर फ़ायदे की बात करें तो उसमें बीजेपी के लिहाज से फ़ायदा, सबसे बड़ा फ़ायदा जिसको आप कहें वो ये है कि मोराल वो डाउन करेगी कांग्रेस पार्टी का कि देखो तुम्हारे इतने धुरंधर नेता भी तुम्हें छोड़कर अगर भाग रहे हैं तो समझिए आपके यहाँ स्थिति कैसी है। कमलनाथ के हिसाब से बात करें तो उनके ऊपर खतरा है कि छिंदवाड़ा की सीट हो सकता है कि इस बार हार जाए, हालाँकि वो उनका गढ़ है, विधानसभा चुनाव में भी ठीक ठाक प्रदर्शन रहा था, लेकिन वो खतरा ज़रूर है। दूसरा, उनके समर्थकों का जोर बहुत ज़्यादा है, वो सब देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र नरेंद्र मोदी के दौर की जो बीजेपी है वो एकदम से उगता हुआ सूरज है और उधर ही रहने की ज़रूरत है, बाकी कहीं आपका फ्यूचर नहीं।
जी।
मध्य प्रदेश कांग्रेस में जो कुछ चल रहा है उससे भी कमलनाथ बहुत नाराज हैं। तो कुल मिलाकर परिस्थितियां बिल्कुल ऐसी बन गई है कि कमलनाथ बस कुछ घंटों के साथ कुछ घंटों के लिए शायद कांग्रेस पार्टी के साथ संपर्क में रह रहे हैं। और आप देखें, जो भी दर्शक इस पॉलिटिक्स को बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं उन्हें ये समझना चाहिए कि अगर कमलनाथ को इस बात को खारिज करना होता तो 20 सेकंड का बयान उनका काफ़ी होता कि मैं कांग्रेस पार्टी में ही रहूँगा, कहीं नहीं जाऊँगा।
हम्म।
बार बार वो जो बात कह रहे हैं वो सिर्फ इस लिहाज से वो बात कर रहे हैं कि वो स्पेस देख रहे हैं कि बीजेपी के टॉप लेवल से जब तक उनकी मुलाकात ना हो जाए वो ऐलान नहीं कर सकते। प्राची?
ठीक है, लगभग बात बन गई है, एक औपचारिकता ऐलान की बाकी है और जब वो ऐलान होगा तब कमलनाथ क्या कहते हैं, वो कांग्रेस पार्टी को लेकर किस तरीके से बयान देते हैं, ये जरूर देखने वाली बात होगी। लेकिन राहुल जी, एक एक करके ये जो सीनियर लीडर्स कांग्रेस का हाथ छोड़ रहे हैं, वो सीनियर लीडर्स जो कई दशकों से कांग्रेस के साथ जुड़े हुए हैं, जिनके राजनीतिक करियर की शुरुआत कांग्रेस से हुई, इसके पीछे क्या वजह समझ में आती है, ये मोहभंग क्यों हो रहा है कांग्रेस से?
इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात एक और है राजी जी, वो ये है कि देखिए, मैं हमेशा से बीजेपी की नीतियाँ, बीजेपी के काम करने के तरीके, उनके नेताओं के तारीफ में बात करता हूँ, क्योंकि मुझे पसंद है वो जिस तरह से काम करते हैं। लेकिन आप अगर कमलनाथ को अपनी पार्टी में शामिल करते हैं, जिसको माना जाता है, जिस व्यक्ति को कि इमरजेंसी में जिस व्यक्ति का सबसे महत्वपूर्ण रोल रहा, डेमोक्रेसी की हत्या माना मानी जाती है जो इमरजेंसी है इस देश में, उस व्यक्ति को आपने बार बार ये कहा कि इस व्यक्ति का जो इमरजेंसी में शामिल होना, इमरजेंसी लगाने में शामिल होना, किस तरह से डेमोक्रेसी की हत्या की गई, जिसको बीजेपी लगातार बात करती आई है, और चौरासी के दंगों में जिस तरह के आरोप लगे, उस व्यक्ति को अगर आप बीजेपी में शामिल करते हैं, या फिर आप अशोक चौहान जैसे व्यक्ति को बीजेपी में शामिल किया जिस पे आदर्श घोटाला, जो कि जो सैनिक जो हैं, जिन्होंने जो जिन्होंने बलिदान दिया, उनकी फैमिलीज को जो घर मिलने थे उसको किस तरह से जो है लोगों ने हड़पा, उसके आरोप उनके ऊपर है। और फिर आप बुलंदशहर जैसी जगह में आप एक ऐसे व्यक्ति जिस पर बारह मुकदमे चल रहे हों, गैंगस्टर एक्ट में जो जो है एक महीने के लिए जेल में रहा हो, उसको शामिल करना, तो बात बीजेपी के उन सब समर्थकों में होगी कि बीजेपी जो कभी चाल, चरित्र और चेहरे की बात करती थी, आज क्या हुआ उसका।
हम्म।
तो ये बातें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ना कि ये बात कि अच्छा कांग्रेस तो वैसे ही देखिए उसके हालात ठीक नहीं है, उसके लोग जो हैं उनको अपना भविष्य कांग्रेस में नहीं दिख रहा है, तो वो तो आएंगे ही। लेकिन क्या आपको ये नहीं देखना होगा कि किन लोगों को लिया जाए या किन लोगों को नहीं लिया जाए?
ये क्यों नहीं देख पा रही है हर्षवर्धन जी? अपने ही नेता कमलनाथ को लेकर जिस तरीके से बयान दे रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के, सिख दंगों की याद की जा रही है, ये समझ नहीं पा रही है भारतीय जनता पार्टी, या उसकी कोई स्ट्रैटेजी है ऐसे नेताओं को लेकर अपनी बस सीटों में इजाफा करना?
देखिए प्राची, मुझे लगता है कि पार्टियों के इस द्वंद्व को जरा समझना चाहिए। और अभी तो नरेंद्र मोदी, अमित शाह हैं जो कुछ भी नहीं छोड़ते हैं, तो कमलनाथ अगर आ रहे हैं तो इसको लेकर कोई बहुत ज़्यादा, मतलब हम ये नहीं कह सकते कि ये नहीं हो रहा है या कितनी देर में हो जाएगा। कल भी मैं कह रहा था कि एक विकल्प था जो कल मैंने बात कही थी कि नकुलनाथ आ जाएं और कमलनाथ कुछ और रास्ता देखें। लेकिन अब जरा ध्यान कीजिए, अटल बिहारी वाजपेयी के समय की बीजेपी, डीपी यादव को पार्टी ज्वाइन कराई गई थी, दबाव आया, आया वापस लेना पड़ा। अभी बुलंदशहर के जिस गैंगस्टर की बात राहुल जी ने की, उस गैंगस्टर को भारतीय जनता पार्टी ने शामिल कराया, वो जिलाध्यक्ष के साथ शामिल हुआ और कल उसको निकाल दिया गया। यानी भारतीय जनता पार्टी जिस चाल चरित्र चेहरे की बात करती है उसका दबाव वो अभी भी महसूस करती है। अब पार्टी के भीतर के नेता, बड़े बड़े जो सिख नेता हैं, बार बार कई बार कहा जाता है ना कि पंजाब में बहुत कुछ भाजपा भाजपा हासिल नहीं कर पाती, यानी सीट बहुत नहीं जीत पाती, लेकिन जो सिखों का एक बौद्धिक वर्ग है, इंटेलेक्चुअल तबका है, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा होता है। ऐसे बड़े लोग बार बार कह रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी को यह निर्णय नहीं लेना चाहिए। अब भारतीय जनता पार्टी आज जहाँ खड़ी है उसके लिए कई बार लगता है कि इतनी बड़ी पार्टी है तो उसमें कोई आए कोई ना आए कोई रह जाए, उससे बहुत मूल पे फर्क नहीं पड़ेगा। और विशेष करके जब तक नरेंद्र मोदी हैं 2024 के लिहाज से, यहाँ कमलनाथ की एक सीट वो निश्चित तौर पर भाजपा से ज्यादा नकुलनाथ के लिए उपयोगी है, वो चुनाव जीत जाएँगे, सांसद बन जाएँगे। लेकिन जो विधायक और दूसरे लोग आ रहे हैं, शायद मध्य प्रदेश में जिसको कहते हैं कि 29 की 29 लोकसभा सीटें, ये उनका लक्ष्य है। दबाव बहुत ज्यादा है, उनको साफ दिख रहा है। अब डीपी यादव और बुलंदशहर के उस गैंगस्टर की तरह पार्टी में आके जाना या जाने से पहले रुक जाना ये होगा, क्योंकि दबाव बहुत ज्यादा है। बीजेपी का जो कार्यकर्ता है, जो लोग सामान्य लोग जो न्यूट्रल होकर थोड़ा देखते थे भारतीय जनता पार्टी को, वो भी कमलनाथ के आने को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। और मैं देशज भाषा में कहूं, लोगों को याद रहना चाहिए, संजय गांधी के लठैत या कमांडर, जो शब्द आपको उचित लगे, वो इमरजेंसी में कमलनाथ थे। सिख दंगों में उनकी भूमिका को लेकर बात होती रहेगी, उस पर सबसे ज्यादा इन दोनों मुद्दों पर लड़ाई किसी ने लड़ी तो जनसंघ से लेकर भारतीय जनता पार्टी ने लड़ी। अब आज जहाँ खड़ी है भाजपा, उसमें बहुत छोटा हिस्सा होगा, लेकिन कुछ लोगों को तो वो साफ साफ दिख रहा है। अब उससे भाजपा बचेगी या कहेंगे कि 2024 दिख रहा है, 370 पार दिख रहा है, उसमें कोई कमी नहीं करेंगे और उनको शामिल कर लेंगे, यह सवाल है।
और वो भी तब समीर जी, जब आज भी गृहमंत्री अमित शाह संबोधित कर रहे थे अपने कार्यकर्ताओं को, तब भी वो इमरजेंसी के वक्त को याद दिला रहे थे। वो तब भी कह रहे थे कि डेमोक्रेसी की हत्या की गई, कांग्रेस ने तो वो करके दिखाया जो इस देश में कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं कर सकती, और आप ऐसे ही लोगों को अपनी पार्टी में शामिल करा रहे हैं। एक सीट अभी तो नजर आ रही है सिर्फ छिंदवाड़ा की, उसके फायदे के लिए।
देखिए, मुझे लगता है कि अगर कमलनाथ को भारतीय जनता पार्टी अगर भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करवा रही है और वो भारतीय जनता पार्टी में जा रहे हैं तो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी छिंदवाड़ा की एक सीट नहीं देख रही है। मुझे लगता है अगर कमलनाथ अगर भारतीय जनता पार्टी में आते हैं तो छिंदवाड़ा सीट के साथ साथ लगभग चार मेयर भी भारतीय जनता पार्टी के ज्वाइन कर सकते हैं। खबर आ रही है कि मुरैना का मेयर भारतीय जनता पार्टी में चले जाएँगे, ग्वालियर के मेयर चले जाएँगे, रीवा के मेयर चले जाएँगे और छिंदवाड़ा का मेयर भी भारतीय जनता पार्टी के पास चले जाएँगे। और इसके अलावा कम से कम सत्रह से अठारह एमएलए जो है जो कमलनाथ के साथ भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम सकते हैं। तो मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी उस दिशा की ओर सोच रही है कि जो गढ़ हमेशा से मजबूत रहा है कांग्रेस का, छिंदवाड़ा का क्षेत्र जो रहा है, जहां कांग्रेस बहुत मजबूत रही है, कमलनाथ के आने से वहां भारतीय जनता पार्टी को आने वाले विधानसभा चुनाव में भी और आने वाले लोकसभा चुनाव में एक सीट के अलावा उसके बाद होने वाले विधानसभा चुनाव में जब चार साल बाद होंगे तो वो जो गढ़ भारतीय जनता पार्टी कभी अचीव नहीं कर पाई थी, वहां भारतीय जनता पार्टी बहुत सहजता से जीत सकती है। सिंधिया को लाने के पीछे भी एक बड़ा कारण यही था, सिर्फ सत्ता परिवर्तन नहीं था, सत्ता परिवर्तन था ही कि वहां पर फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। इसके अलावा यह भी था कि जब दो दो हज़ार उन्नीस का विधानसभा चुनाव मध्य प्रदेश का होगा, तेईस का जो होगा, तो उसमें वापस सरकार बना सकेंगे और इसलिए वहां पर सिंधिया को लेकर आया गया था। मुझे लग रहा है जिस आधार पर सिंधिया को लाया गया था वही आधार एक कमलनाथ को लेकर हो रहा है कि मध्य प्रदेश के अंदर जहां भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस एक चुनौती के रूप में हमेशा रही है और हमेशा भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में कांटे की टक्कर चुनाव में होती रहती थी, इस बार ऐसा पहली बार ऐसा हुआ था कि कांग्रेस छाछठ सीटों में सिमट गई और भारतीय जनता पार्टी डेढ़ सौ से ज्यादा सीटें लेकर चली गई। तो मुझे लग रहा है भारतीय जनता पार्टी अब मध्य प्रदेश के अंदर सिंधिया को लाकर और कमलनाथ को लाकर ये बताना चाहती है कि मध्य प्रदेश के अंदर कांग्रेस के अंदर कोई नेता नहीं बचा है और कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने की स्थिति में नहीं है। जहां तक भारतीय जनता पार्टी का चाल चरित्र और चेहरे का सवाल है, मुझे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी आने के बाद भारतीय जनता पार्टी में किसी भी दूसरे दल से आए हुए नेता को इतनी स्पेस नहीं रहती है कि वह उस दल में रह के उसने जो जो कुछ किया होगा वो भारतीय जनता पार्टी में आकर भी वैसी राजनीति कर सक, कर सकता है। मुझे लग रहा है ज्योतिरादित्य सिंधिया भी इस बात का उदाहरण है, हिमंत बिस्वा शर्मा भी इस बात के उदाहरण है, नारायण राणे भी इस बात के उदाहरण है कि उन्होंने जिस तरीके से शिवसेना और कांग्रेस में रह के महाराष्ट्र की राजनीति की थी, भारतीय जनता पार्टी में आकर वो भारतीय जनता पार्टी के एक समर्पित कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने अपना काम किया था। तो मुझे लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व इस बात को जानता है कि दूसरे दलों से जो नेता आते हैं उन्हें कितना स्पेस देना है, और ये नेता भी जानते हैं कि अगर हम भारतीय जनता पार्टी में जा रहे हैं तो वहां पर जाकर हम जो कांग्रेस का जो संस्कार और जो चरित्र रहा है वह लेकर राजनीति नहीं कर सकते। हमें भारतीय जनता पार्टी के चाल चरित्र और चेहरे को ध्यान रखकर राजनीति करना पड़ेगी और भारतीय जनता पार्टी की जो विचारधारा है उसी के हिसाब से राजनीति करना पड़ेगी। मुझे लग रहा है इसी कारण भारतीय जनता पार्टी इन नेताओं को अपने एडजस्ट करने में सफल रहती है, क्योंकि उन्हें इतना स्पेस मिलता नहीं है कि वह भारतीय जनता पार्टी में आकर भारतीय जनता पार्टी का कांग्रेसीकरण कर सके, और इसी कारण भारतीय जनता पार्टी इन नेताओं को स्वीकार कर लेती है।
यानी
अच्छा, एक एक लाइन जोड़ दूं, चूंकि लगातार जो चल रहा है और खास करके जो तेरहवीं वाला बयान दिया, तो राजू श्रीवास्तव जो कॉमेडियन थे वो एक बात कहा करते थे अक्सर, जब कॉमेडी शुरू करते थे तो कहते थे भरे बैठे हैं, मतलब इतने इतनी ऊपर तक बात आ गई कि अब निकल जाएगी। तो कमलनाथ देखिए वो पार्टी छोड़ने के लिए ऐसे आतुर हैं और उनकी पूरी बातचीत आप देखिए, लेकिन इसका एक दूसरा पहलू है। इसका मतलब यह है कि पहली बार भारतीय जनता पार्टी के ऊपर भी दबाव बहुत है। अभी तक कोई तस्वीर इधर नहीं आ पाई, कोई मुलाकात नहीं हो पाई, इसका मतलब उधर से तो सब कुछ तय है और उसमें रास्ता शायद निकालने की कोशिश हो रही है। बाकी ज्वाइनिंग तो आज के समय में किसी की हो सकती है, एक नाम खत्म होता है दूसरा नाम शुरू हो जाता है।
यानी कमलनाथ वो कड़ी हैं जो कांग्रेस को जितना नुकसान पहुंचाएंगे उतना ही पशुपेश की स्थिति में भारतीय जनता पार्टी कमलनाथ को लेकर है, क्योंकि अपने ही नेता कमलनाथ को लेकर ऐसे बयान करते हैं और अभी भी कर रहे हैं, जिसमें चौरासी सिख दंगों की याद दिलाई जाती है।